नमस्कार दोस्तूं कहानियों की श्रंखला में आज सुनेंगे सुप्रसिद्ध साहित्तकार आचारी चतुरसेंच सास्त्री जी की कहानी मोले। एक युवती के स्वाभिमान और पती के धन के बीच संघर्ष का एक अध्भुत चित्रनस कहानी में हैं। आचारी श्रे की यह श्रेश्टतम कहानी हैं। तो आए सुनते हैं एक खूपसूरत सी कहानी मोले। सिलहट आसाम से लेकर बंबई तक का लंबा सफर हर हालत में एक ठकाने वाला सफर है। यदि वह गरीब आदमी का तीसरे दरजे की रेलगारी में हुआ, तक तो हर इस्टेशन पर बरसाती मच्छरों की तरह गंदे और असिक्षित मुसाफिरों की भरमार और रेल पेल रहत परंतु बड़े आदमी इन तमाम बातों से बरी होने पर भी ठकते हैं। लंबा सफर पूरा कर अपनी अपनी अलसाई देह लिए फर्स क्लास के डब्बे से बाहर आ, कीमती फिरोजी रंग की कार में बैठे और उससे उतर कर अपने बंगले की हरी भरी रोंसों को पार करते। बंगले की दूसरी मंजिल में ठाट से सजे धजे शैनागार में नत जानू नौक्रों की अभ्यर्थना स्विकार करते हुए पहुँचे। तब नवीन ने अपना है टेक और फेक कर एक आराम कुरसी पर बैठते हुए अमला से कहा, यह सफर भी एक मुसीबत है अमला, मैं समझता हूँ तुम खूब ठक गई होगी, मेरे खयाल में अब तुम ज़रा आराम कर लो, फिर शाम को आज सिनेमा चलेंगे। अमला जो एका एक इस नए पती घर में पहली बार आ, भोचक सी उस सजे धजे शैनागार की कीमती चीजों पर एक द्रिष्टी डाल खिड़की के पास आखड़ी हुई थी, पती की बात सुनकर धीरे से बोली, धन्यवाद। नवीन ने मुस्करा कर पूचा, धन्यवाद का है कामला, आपकी इस सहानु भूती का, जो आपने मेरे प्रती प्रकट की, ओ, नवीन ने एक जोर की हसी का ठाहा का मारा, इतना हस्ती क्यों है महाशे, अमला ने होट और साथ ही भौमे सिकोड कर कुछ कुछ कृध स्वर में क महाशे, यहां महाशे कौन है अमला, आप है न, क्या मैं आपको छद्राशे कहने की जर्रत कर सकती हूँ, जिनोंने उदार्ता पूर्वक सिर्फ मुझे ही लेकर मेरे पिता के सारे करजे की बेबाकी कर दिये, करजे की बेबाकी सिर्फ तुमें लेकर, यह तुम क्या कह रही यो अमला नवीन ने आतुरवानी से कहा ठीकी तो दूसरा कोई नीच आदमी होता तो मेरे पिता की मोटर गाड़ी गोड़ा मकान बाग सब निलाम करा देता शायद इज़त भी ले लेता पांच लाक रुपए कुछ थोड़े नहीं होते महाशे इस वक्त पिता जी के पास पा यह किसे कहते हैं जनाब वह प्राणों का भी निमय जीवन का मोल और आत्मा का पवित्रता का एक ही करन है वह उस प्रकार का सोदा नहीं जैसा आपने किया है मैंने सोदा किया है क्यों नहीं आपका कर्ज एक आदमी पर था वह उसे चुका नहीं सकता था उसकी लड़की आपने कर्जे की बेबाकी कर दी, यह क्या बढ़ियां सौधा नहीं हुआ, परंतु, परंतु वरंतु कुछ नहीं महाश है, मैं आपसे कहे देती हूं कि मैं आपके बनिये पन को ग्रणा करती हूं और सदा ग्रणा करती रहूंगी, आपको याद रखना चाहिए कि इस्त्रिय मोल नहीं खरीदी जाती है, जीती जाती है, आपने मुझे मोल खरीदा है, परंतु मेरे शरीर को, ना की आत्मा को, मेरी आत्मा स्वतंत्र है, मैंने ना आपको वरा है और ना आप मेरे पती हैं, इसी से आप मेरे प्रती जो भी सद्वेवहार करेंगे, उसके लिए सभता की द्रिष्टी से आपको धन्यवाद देना मेरा कर्तब है ना मैं गमारिन हूँ और ना असब जो शिष्टाचार के नियमों में चूप करूँ एक भीनी मुस्कराहट नवीन के चेहरे पर आई उसने छाती पर हाथ धर सिर जुका कर कहा आपके सोजन्य और शिष्टाचार की मैं क्यों कर बढ़ाई करूं मिसमला परन्तु यदि आप आज्यां दें तो मैं निवेदन करूं कि अभी तो मैंने सिर्फ आपको पांच लाख में खरीदा ही है अब मैं आपको शिग्र ही विजय भी करूंगा मैं जैसा कुशल ब्यापारी हूँ वैसा ही सफल विजय था भी मिसमला क्या मैं आशा करूं कि कुछ दिन आप इस गरीब के जोपड़े में उसका आतित्थ स्वेकार कर उसे प्रतिष्ठा प्रदान करेंगी यह सेवक आपकी सेवा से अपने को क्रतार्थ समझेगा इतना कहकर नवीन चंद्र तीब्र गती से कमरे से बाहर हो गए अमला के सारे तीर तमंचे धरे ही रह गए वह उस शयन कक्ष में कुछ देर होट काटती रही और फिर उस फूलों से सजे पलंग पर जो उसकी सुहाग रात के लिए सजाया गया था गिर कर फूट फूट कर रोने लगी वैभो से परिपून महानगरी बंबई की उस वैभो पून अटालिका में सुंदर सुखत छपर खट पर पड़ी अमला गंभीर चिंतन में निमग न थी विधी विधान से जिसके साथ सब विवाह विधी पून हुई वह कैसे पती नहीं माना जा सकता कौन शक्ती उसे हिंदू नारी का पती होने से रोक सकती है फिर नवीन बाबू की आयू यद्यपी कुछ अधिक है पर वे अतिशय, सुंदर, सुगठित और संभेव्यक्ती है संपत्ती तो उनके पास अथा है सद्वेवहार और उदार्ता में भी वे एक है गत छे माह से अमला का उनका परिचे है इस बीच उन्होंने कभी भी कोई अभद्र आच्रण उसके साथ नहीं किया है उसके साथ उनका यह विवाह यद्यपी उसकी स्विक्रिती से हुआ है पर यह भी कोई स्विक्रिती है पिता ने जब कहा कि उनकी इज़्जत आबरू मर्यादा सभी कुछ उसके हाथ में है बिना उनसे व्याह किये वे पत्के भिखारी हो जाएंगे उनकी पीडियों की मर्यादा मिट्टी में मिल जाएगी तब अमला के पास स्विक्रिती को छोड़कर दूसरा उपाय क्या था पर यह स्विक्रिती तो लाचारी की स्विक्रिती है इसमें कोटशिप, स्वातंत्र, पसंद और प्रेम कहा है इसलिए उसने उच्च सिक्षा प्राप्त की थी कि इस भाती वह बेच दी जाए फिर भी अमला के विचार का एक विशय यह था कि आखिर नवीन में उसकी नापसंदगी की चीज क्या है बहुत सोचने पर भी वह उनमें कोई दोश नहीं निकाल पाती पर उसका गरवीला हर्दे जब इस निर्णे पर पहुँचता कि यह विवाह उन्होंने रुपए के बल पर किया है और उस पर उनकी यह गरवोकती कि अभी तो उन्होंने सिर्फ खरीदा ही है वे उसे विजय भी करेंगे तो उसका आत्मा विमान हाहा कार करोड़ता था और वे कहती थी नहीं नहीं कभी नहीं यह आदमी मेरा पती नहीं है मैं कभी भी इसको आत्म समर्पन नकदूंगी कभी भी नहीं भले ही जान चली जाए सोचते सोचते उसका मुह लाल हो आया आशु सूप गए राधा ने धीरे से कमरे में आकर विनीत स्वर में कहा बहु रानी क्या आज घूमने चलेंगी मालिक ने पूचा है वे मोटर में बैठे इंतजार कर रहे है नहीं मुझे काम है अमला ने रुखाई से जवाब दिया परन्तु उसने खिड़की से ज़ाब कर देखा नवीन बाबु कार की बगल में खड़े उपर मुँ उठाये अमला की प्रतीक्षा कर रहे है अमला की आत्मा जैसे अकस्मात गल गई उसने दासी को रोक कर कहा ठहर राधा उनसे कहें मैं आती हूँ राधा सुनकर हस दी और वह मालिक को यह असाथ सुसंदेश सुनाने चली गई अमला ने नवीन के पास आकर कहा आग्या पालन में देर हुई छमा कीजेगा क्या मैं पीछे बैठ जाओ आप यदि आगे मेरे पास बैठ कर मेरी प्रतिष्ठा बढ़ाएं तो अच्छा है ड्राइब मैं ही करूँगा जैसी मालिक की आग्या वह चुपचाप कार में बैठ गई बैठने के समय अत्यंत संयत भाव से उसने अपने कपड़े वा साड़ी को समेट कर ठीक कर लिया नवीन ने मुस्कराहत छिपा कर धन्यवाद दिया और तीर की भाती कार छोड़ दी अनंत सागर धर्मी से टकर ले रहा था धवल फेन राशी उठती गिर्ती और गरस्ती थी कार सागर तीर की साप सिबेंट की सड़क पर जैसे वायुगती से तैर रही थी लंबे सननाटे को तोड़कर नवीन ने कहा देखा आपने क्या इन लहरों का उत्पार अकारन ही अशान्त हो रही है तूफानी ढंग से उठती हैं किनारे पर टकर मारती है और विफल मनोरत पीछे लोट जाती है मर्यादा के बंधन में समुद्र तल बंधा है भला ये कृद लहरें उस मर्यादा का उलंगन कर सकती है अमला ने व्यंग को समझा वह होट काट कर चुप रह गई कार उड़ी जा रही थी दो-चार सफेद रंग की चिडियां समुद्र तट पर उड़कर मचली के शिकार को ताक रही थी नवीन ने कहा उधर ये लहरें अपनी कुटिल भ्रोभंग में लगी है इधर बेचारी मचलीयां बेर्थ ही उनकी चपेट में आकर इन पक्षियों का शिकार बनती है कहो गुस्सा किसी पर और भोगे कोई अमला ने जैसे असहेंशील होकर कहा किसका गुस्सा कौन भोगता है देखती तो हो अमला लहरों का गुस्सा बेचारी असहाय मचलीयां भोगती है तो मैं क्या करूँ अमला ने तिनक कर कहा पर तुरंत नवीन के आर्दुस्वर और कमपित हाथों को देखा उसने सोचा मैंने कुछ कठोर बात कह दी उसने कहा आप इन असंयत लहरों के लिए क्या दंड तजवीज करते हैं कुछ नहीं अमला मेरा खयाल है तूफानी वाईव जयों ही बंद हो जाएगी लहरें शान्त और इसनिक हो जाएगी और तब हम दोनों एक छोटी सी डोंगी पर सवार हो उस धवल छुद्र पक्षी की भाती उन लहरों पर सेर करने लगेंगे धीर समीर हमें ले चलेगी और सूर की स्वर्ण किरने हमें आलोग दिखाएंगी नवीन का कंठ कमपित हो गया अमला दूर जल राशी में मगन होते सूर को एक टक देख रही थी उसे जैसे मालुम हुआ कि नवीन पत्ते की भाती कांप रहे हैं और एक अत्यन्त गोपनिये आसु उनके नेत्र कोण में जहांक कर सूप गया है उसका नारित्व जैसे विगलित होने लगा फिर बात नहीं हुई अंधकार बढ़ने से पहले ही दोनों घर लोटा है इस बार अमला उन्हें धन्यवाद देने का साहस न कर सकी वह तीर की भाती तेजी से अपने कमरे में चली गई नवीन बाबु धीरे धीरे सोचते हुए घर में गुसे अमला सोच में पढ़ गई जैसे कोई चोर उसके मन में घर कर बैठा हो नवीन के प्रती जैसे उसके प्राण खिच रहे हो प्यार का एक बीज उसके हिर्दे में विक्सित हो रहा था पर उसका आत्मभिमान मचलता था वह सोचती थी यह विशाल महल और अटूट संपत्ती उसी की है पर वह उसे हट पुर्वक पराई समझ रही है यह क्या उसका अपने उपर अन्याय नहीं है उसे सुख और आराम के सब सुख साधन उपस्चित थे नवीन उसका बहुत मान करते थे सेवक दासी उसकी इच्छा पूर्टी को उपस्चित थे फिर भी जैसे उसे शून्ने सा लग रहा था पिता को उसने प्यार किया था उनकी उसे याद आती थी पिता के पास जाने की कभी-कभी उसकी इच्छा प्रवन होती थी परन्तु जब वह सोचती कि पिता ने उसे बिना उसकी इच्छा के बेच दिया है वह क्रोध और दर्ब से कहती नहीं नहीं, कभी नहीं, मैं कभी उस घर न जाओंगी उन्होंने मुझे बेच दिया है, मेरे साथ अन्याय किया है मैंने उनकी आग्या पालन करके अपने कर्दवे पित्र भक्ती को पूण कर दिया बस अब अधिक और नहीं तब फिर अब क्या करूँ नवीन बाबु के प्रती उसका मन जब खिंचता था वह बेचैन हो जाती थी कभी कभी उसके मन में होता मैं उनके हिर्दें से जा लगू इस्त्रीत की यह नैसरगिक गती थी पर उसकी शिक्षा, सैयम, आत्म सम्मान उसे रोकता था वह कहती वही क्यों नहीं आकर माफी मांगते पहले उसका खयाल था मैं कभी उन्हें माफ न करूँगी फिर सोचने लगी, अगर सचे मन से माफी मांगे तो परंतु उन्होंने तो मुझे चुनोती दी है, चुनोती और कैसी गर्वोकती है, अभी खरीदा ही है अब विजय करूँगा, विजय करेंगे वे? नहीं नहीं, कभी नहीं, देखूंगी कैसे वे विजय करते हैं क्रोध और अभिमान से ओध प्रोध अमला तडप कर पलंग पर लोट जाती फिर रोने लगती, रोते रोते उसका अभिमान गल जाता वह फिर उन्हें बातों की सोच में पढ़ जाती इधर तीन-चार दिन से उसकी भेंट नवीन बाबू से नहीं हुई थी वह प्रतिछन उनके आने की प्रतीक्षा कर रही थी पर वह सुन चुकी थी कि उन्हें बहुत ही काम है और वह बहुत व्यस्त है ओफ कैसे दुख का विशय है कि वह किसी काम में बिल्कुल भी व्यस्त नहीं है कोई कैसे व्यस्त रहता है उसका मेधावी मस्तिस किसी काम में व्यस्त रहना चाहता था एका-एक उसके मन में आया क्यों न मैं कहीं नौकरी कर लूँ जब मैं उन्हें पती ही नहीं मानती, यह घर ही जब मेरा नहीं, तब अतिती की भांती पड़ी क्यों रहूँ, मैं उन अधा मिस्त्रियों में नहीं हूँ, जो पुरुशों पर आश्रित रहती हैं, और उनका भार कहाती हैं, मैंने एमें पास किया है, मुझे चेश्टा करने स कहीं भी एक अच्छी नौकरी मिल सकती है। उससे मैं अपना वह मोल भी चुका दूँगी जिसमें मैं बेच दी गई है। उसके हर्दे में आत्म सम्मान की उमंगिल हिलोरे मारने लगी। उसने कहा अवश्य ही मैं अपना मोल चुका दूँगी। मैं पिता का रण चुकाऊंगी। पिता का रण पुत्र चुकाता है। पुत्री क्यों न चुकाए। फिर पिता ने पुत्र की ही भाती मुझे शिक्षा दी है। वह दरता पूर्वा पुठी और नवीन के काम करने के कमरे की ओर चली। नवीन बैठे कुछ जरूरी कागज देख रहे थे अमला को आते देख व्यस्त भाव से उठ खड़े हुए उन्होंने कहा आईए मैंने क्या इस समय यहां आकर आपका बहुत हर्ज किया नहीं नहीं अमला हाँ मैं बड़े काम में फसा रहा आपके पास आही न सका आप बैठे तो अमला ने बैठते हुए कहा मैं चाहती हूँ कि मैं भी किसी काम में लगूँ काम में यह कैसी बात है कैसे काम में यही कोई छोटी मोटी नौकरी मिल जाए मेरा सर्टिफिकट कुछ मदद दे सकेगा सीखने से काम भी आ जाएगा मैं कोई भी नौकरी कर सकती हूँ परंतु अमला तुम्हें हाँ आपको नौकरी करने की जरूरत क्या है जरूरत है एक तो मैं खाली बैठे बैठे जीवन और समय नस्ट नहीं करना चाहती दूसरे और भी एक बात है कौन बात नवीन ने अचकचा कर पूचा मैं अपना मूल्य चुका देना चाहती हूँ कैसा मूल्य आपने जिस मूल्य में मुझे खरीदा है ओ वे पांच लाख रुपए और उनका ब्याज एक भीनी मुस्कान उनके होटों पर दोड़ गई उन्होंने कहा पर यह तो बहुत कठिन बलकि असंभव सा मालूम होता है अमला देवी पांच लाख रुपए बहुत होते हैं सूध ही धाई हजार रुपए महिना होता है इतना तुम नौकरी करके कैसे चुका सकती हो तुमने एमे पास किया है ज्यादा से ज्यादा तुम्हें दो तीन सो की नौकरी मिल सकती है मैं अगर शिफारिश करूं और जमानत दूं तो इससे दूनी तक पास सो तनखुआ मिल सकती है तो आप अपनी जमानत और स्विफारिश पर मुझे एक अच्छी नौकरी दिला दीजे आपका एहसान होगा सूध न सही, मूल ही चुकाऊंगी आखिर मैं कब तक आपके उपर आतित्त का भार डाले रहूं उसके होट फड़कने लगे वह इसी सिलसिले में कुछ और भी कहना चायती थी पर नवीन की भाव भंगिमा से वह सहम कर चुप हो गई उसके अंतिम वाक से नवीन के हरदय में आगात लगा है यह उसने देखा वह अपराधनी की भाती नवीन की ओर देखती रही नवीन ने फीकी मुस्कराहाट होटों पर लाकर कहा आतित्त के भार की बात भी ठीक है आपकी अच्छी बात है मैं आपकी आज्या का पालंग करूँगा हाँ, आपके आतित्त में कोई कमी तो नहीं मैं यह कहने की द्रिष्टता तो नहीं कर सकता कि आप इस घर को अपना घर समझे पर फिर भी मैं आशा करता हूँ कि आप अपनी आवशक्ताओं के लिए संकोज नवीन की बातें जैसे वेदना और व्यंग की सीमा लांग रही थी उन्हें सुनने की सामर्थ अमला में न थी वह पूरी बात न सुनकर ही वहां से भाग गई चलते समय उसने कुछ अस्फुट शब्द कहे उन्हें नवीन ठीक ठाक न समझ सके वे मन की वेदना को छिपाने के लिए दोनों हाथों से माथा थाम कर बैट गए दूसरे दिन प्राते काल नवीन ने अमला को एक पूर्जा लिख वेजा उसमें लिखा था आप क्या अभी मेरे साथ चाय पीकर मुझे प्रतिष्ठा बक्षेंगी कल जो बाते हुई थी उस संबंध में मुझे कुछ निवेदन भी करना है एक अच्छी नौकरी की उम्मीद है जवाब में अमला स्वयमी चली आई चाय पीते पीते उसने पूँचा कैसी नौकरी है नौकरी बड़ी जोखिम की है पर मैं आशा करता हूँ आप उसे कर सकेंगी हाँ काम सीखना होगा मुझे क्या करना होगा एक बड़े फर्म की मैनेजरी की नौकरी है वेतन मिलेगा हजार रुपए महीना मगर एक लाग की नकत जमानत चाहिए नवीन बाबु मुस्कराहट छिपाने को दूसरी ओर देखने लगे इतनी भारी जमानत मैं कहां से दे सकूंगी आपके लिए मैं जमानत दे सकता हूँ अगर आप दो बातों का वचन दे दो बाते कौन एक यह कि आप उसे स्विकार करें दूसरे आप महनत और एमानदारी से काम सीखें समझें और करें अमला की आँखों में आशु आ गये उसने कहा पहली बात स्विकार करना बहुत कठिन है मैं आपके एक लाक रुपए जोखिम में नहीं डाल सकती रही दूसरी बात सो क्या आप मेरी इमानदारी पर शक करते हैं यह बात नहीं है अमला नवीन ने अमला के दर्द को समझ कर कहा असल बात तो यह है कि आपके हाथों लाकों नहीं बलकि करोणों रुपए का ब्यापार होगा आपकी जड़ा सी असाओधानी से फर्म मालिक को लाकों की हानी हो सकती है फर्म की पूरी जिम्मेदारी आप ही पर रहेगी क्योंकि फर्म के मालिक शीकर ही व्यवसाय के संबंध में जापान जाना चाहते हैं मैं ऐसी जोखिम की नौकरी नहीं कर सकती अमला ने तूटे हिरदय से कहा तब सो रुपए की एक नौकरी कन्या पाटशाला की और है चेश्टा करने से एक दो ट्यूशन भी मिल सकती है देड़ सो तो दोर धूप कर आप कमा ही सकती है पर इसमें क्या आप अपना मूले चुका सकती है अमला मरमाहत हुई कुछ देड़ तक उसके मुख से बात नहीं निकली उसने सोचा सो डेड़ सो इतना तो मैं अनायासी ही एक दिन में खर्च कर दे सकती है उसके कैश बॉक्स में नजाने कौन नोटों के बंडल भर जाता है हालांकि वह कभी कुछ खर्च नहीं करती और कैश बॉक्स छूती भी नहीं उसने भै, अनुने और संकोच आँखों में भर कर कहा आप कह सकते हैं कि मैं अबला इस्तरी इतनी भारी नौकरी ठीक तोर पर बजा सकूंगी क्यों नहीं, पुर्षों में क्या सुर्खाग के पर लगे हैं मैंने कह तो दिया, यदि आप मेहनत और एमानदारी यह आप न कहिए, अमला ने उत्तेचित होकर कहा जहां तक मेहनत और एमानदारी का संबंध है मैं प्राणों की बाजी लगा दूँगी तो न केवल आप उस फर्म की मैनेजर ही रहेंगी प्रत्युत उसकी एक बड़ी हिस्सेदार भी हो जाएंगी और अपना मूली ही नहीं सूद भी एक बार नहीं, पांच बार चुका सकेंगी ओफ, क्या यहीं संबह हो सकता है वह आपे से बाहर होकर आवेश में उठकर नवीन बाबू की ओर चली पर फिर धम से कुर्सी पर बैट गई उसने अत्यंत दीन भाव से कहा यद्यपी है मेरा परम सौर्थ है पर आप दया करके अगर मेरी जमानत दे दे तो उसके होट कांपने लगे और आँखों में आशू आ गए नवीन ने बल पूर्वक अपने आशू आँखों की कोर में छिपा कर कहा जैसी आपकी आग्या तो आप मेरे साथ ओफिस चलने को तयार रहे ग्यारह बजे भोजन के बाद हम चलेंगे आज ही अभी जी हाँ नवीन बाबू ने जरा रुखाई से कहा और टेबल से उट खड़े हुए अमला को फिर कुछ कहने का साहस ना हुआ उसने सहंती आवाज में कहा मैं तयार रहूंगे वह चली गई नवीन बाबू जब अमला को साथ लेकर अपने आफिस पहुचे और आफिस के हिंदुस्तानी और यूरोपियन कर्मचालियों का अभिवादन ग्रैंड करते हुए अपनी शांदार टेबल पर और अमला को एक कीमती कुरसी पर बैठने का संकेत कर सोयम भी बैठ गए तब अमला ने विसमे विस्फारी तहांकों से नवीन बाबू की ओर देख मानो मन ही मन कहा ऐसा तुम्हारा वैभव है नवीन के कुरसी पर आसीन होते ही उनकी यूरोपियन प्राइवेट सेक्रेटरी डाक लेकर अदब से हाजिर हुई नवीन ने बिना उसकी ओर देखे कहा धन्यवाद मिस सूफी पर कुछ मिनट ठेहरो अभी मिस्टर रॉबर्ट को जरा मेरे पास पेज़ दो मिस सूफी ने शिष्टा चार के लिए गरदन जुकाई और चली गई दूसरे ही चण एक प्रॉड यूरोपियन ने आकर नवीन को अभीबादन किया नवीन ने अभीबादन का जवाब देकर उसे बैठने का संकेत करके कहा मिस्टर रॉबर्ट मैं आपका परिचे अमला देवी से कराता हूँ आपको एक महीने में जापान के आफिस में जाना होगा और यहां का कुल काम यही करेंगी इस एक महीने में आप सब काम इन्हें समझा दें जिसमें अर्चन नहो संभो है मुझे भी जापान जाना पड़े क्योंकि वहां का मामला सुलस्ता देख नहीं रहा है खैर आपने क्या अमला देवी का appointment पत्र तयार कर लिया है जी हाँ यह है उन्होंने एक कागज उनके सामने बढ़ाया उस पर सरसरी नजर डाल कर और दस्तखत करके अमला की ओर बढ़ाते हुए नवीन ने कहा लो अमला आज से आप इस फर्म की मैनेजर हुई आपको एक हजार रुपया मासिक बेतन, एक कार और पचास रुपय रोज भत्ता मिलेगा परन्तु एक ही मास में आपको तमाम काम सीख लेना होगा अमला यह देखकर हक्का बक्का हो रही थी सबसे बड़ी बात नवीन के चेहरे का वह भाव था जिसके सामने अधिन्ता के सिवा दूसरी कोई बात नहीं की जा सकती थी घर पर जो उनके चेहरे पर प्रेम, विने, कोमलता के भाव थे वे यहां नहीं थे यहां उनकी तेज, पूर्ण, शाशन और अधिकार की मूर्ती थी अमला ने खांस खकार कर कहा तब क्या मैं यह समझू, कि मैं आपकी ही नो करूँ अगर आपको इसमें कुछ आपत्ती न हो, यह एग्रिमेंट है आपको सुईकार हो तो दस्तखत कर दे उन्होंने मालिकाना, रुवाव और कुशल ब्यापारी की भादी कहा अमला ने एग्रिमेंट पढ़ा और चुपचाप दस्तखत कर दिये उसने ठंडी और मुर्दा आवाज में कहा नहीं, मुझे कोई उजर नहीं है, पर मैं रहूंगी कहा नवीन ने निरलेब भाव से कहा अभी आपका जैसा रहन सहन चल रहा है, वही रहेगा और बर्बस अपनी हसी रोकने के लिए उन्होंने जोर से घंटी बजाते हुए कहा मिस्टर रॉबर्ट, अब आप इन्हें इनके ऑफिस में ले जा सकते हैं लेडी टैपिस्ट मधुर सेंट की गंद फैलाती हुई कमरे में आ, अदब से खड़ी हो गई और अमला हिर्दे का भार साहस पूर्वक उठाकर मिस्टर रॉबर्ट के पीछे-पीछे चल दी नवीन ने एक ठंडी सांस ली और अपने काम में लग गए अमला बड़ी ही टेड़ी लड़की थी एक ही महीने में उसने इस ततपर्ता और मुस्तेदी से काम को अपने कबजे में किया कि ओफिस में उसका आतंक छा गया समय को समय कि उसे परवाह न थी भावक्ता को उसने भुला दिया था काम की उसे धुन थी वह आधी की भाती काम खतम करती थी मिस्टर रॉबर्ट जब उसके काम की गुप्त रिपोर्ट नवीन को देते तब एक आनन्द मिश्रित संतोष उनके हर्दय को भर देता था इस वीच ऑफिस वर्क को छोड़ कर उसने बहुत कम नवीन से भेड की नवीन ने भी धैरे पूर्वक संयम रखा फिर भी वे संध्या के समय उसे घुमाने ले जाते उसका मन बहलाते और उसकी आत्मा को अपने निकट भी लाने की चेश्टा करते थे अमला पर इसका कुछ असर पढ़ता था की नहीं यह इश्वर जाने पर वह नवीन बाबू के प्रति अति विनीत और आज्या कार्णी हो गई थी महीने की समाब्ती पर जियों ही अमला को पहला वेतन मिला उसे जियों का तियों लेकर वह नवीन के पास आई नवीन असमे में उसे आया देख बोले क्या बात है अमला अमला ने रुप्या मेज पर रख कर कहा यह कर्ज खाते में जमा कर लीजे नवीन ने अमला की और कुछ देर देख कर कहा असल में यह सूत के पेटे जैसा आप ठीक समझे नवीन ने कुछ न कहकर घंटी बजाई एक मिस हाथ में पेंसिल कागज ले हाजिर हुई नवीन ने कहा यह रुप्या मेम साब का जमा करके रसीद ला दो मिस्टर जुका कर चल दी और नवीन अपने कागजों को उलटने लगे अमला चुप चाप बैठी रही कलरक ने रसीद लाकर अमला के हाथ में दे दी नवीन की इस समय की नीरस भावना से हरदय में आगार खाकर अमला चुप चाप उठकर जाने लगी नवीन भी मान में थे पर उन्होंने उसे जाते देखकर कहा हाँ अमला मुझे आपसे कुछ कहना है अमला लोट पड़ी उसने अपेक्षा प्रत नकली विनेत भाव से सिर जुका लिया नवीन ने नर्मी से कहा बैठ चाहिए अमला अब आपको एक महीना अपना काम करते हो गया काम सीखने के लिए इतना ही समय दिया गया था अब जापान में मिस्टर रॉबर्ट की बड़ी ही जरूरत है और वे परसोच चले जाएंगे काम का कुछ ऐसा पेच आ पड़ा है कि शायद मुझे भी जाना पड़े अमला एका एक बेचैन होकर बोली आपको नवीन को अमला के स्वर में एक नई वस्तु दीख पड़ी जैसी की प्रथम नहीं देखी गई थी उन्होंने और भी म्रदुल भाव से कहा हाँ अमला मैं न जाऊंगा तो भै है कि मुझे लाखों का गाटा हो जाएगा पर मैं आशा करता हूँ आप सब समाल लेंगी एक ही महीने में आपने जैसी योकिता का परिचा दिया है उससे मुझे विश्वास हो गया है अमला का कंठ स्वर काप गया पर उसने कहा आपके नहोने पर मुझे भै है नहीं नहीं मैं एक छड़ भी वहां व्यर्त न ठैरूँगा जिवी परिस्थिती ठीक हुई मैं लौट आउँगा इन दो दिनों में अब हमको बहुत काम करना होगा मिस्टर रॉबर्ट का तो सब काम आपने समझ ही लिया मेरा काम दो दिन में समझना है और मुझे सफर की तैयारी करनी है अमला का कंट सूख गया उसकी वह आकुल मूर्ती देख नवीन आनंद विपोर हो गया अमला ने एका एक कहा एक निवेदन है कहिए आपने मेरी योग्यता जांच ली शाहिद विश्वास भी कर लिया नवीन ने घबराकर अमला की ओर देखा अमला ने कहा अब अगर आप उचित समझे तो अपनी जमानत हटा ले मैं प्रतिग्यां करती हूँ की अमला की आँखों से टपटप आंसू टपक पड़े नवीन भी आंसू न रोग सके उन्होंने अमला का हाथ अपने कापते हाथों में लेकर कहा अमला अगर तुम मुझे समझ सको इस बार का यह तुम अमला को बड़ा प्रिय लगा वह उसी भाती नवीन के हाथों हाथ दिये रोती रही नवीन के चले जाने पर अमला का हिर्दे हाहा कार करने लगा उसकी आखें जैसे अंधी और कान बहरे हो गए उसे सब और अंधेरा और शोन्य दीखने लगा और वह समझ गई कि धूर्त महाचन ने न सिर्फ उसे खरीदा ही है प्रत्युत जीत भी लिया है वह उसी की है सोलह आना उसकी नवीन उसके प्राणों में रोम रोम में बस गया है उसका अभिमान न जाने कहां चला गया उसके हर्दे मानों पुकार पुकार कर कहने लगा कहां हो ओ निस्ठुड महाजन ओ विजई नवीन आओ और अमला की असहाय लतिका को सहारा दो हिर्दे से लगाओ और तभी उसे यह भी भान हुआ कि यह घर, कारबार और सब कुछ मेरा है नवीन के उन आस्वों ने भेद खोल दिया था उसे एक नए जीवन का भेद प्रकट हो गया था और वह घर में पागल सी दोड़ती नवीन की चीजों को प्यार करने के लिए घूमती फिर रही थी नवीन के चित्र के आगे उसने नतमस्तक होकर सिर जुकाया उस पर फूल चड़ाये आफिस में आकर वह पहले नवीन की कुरसी को आचल से जाड़ कर उसे चूमती तक काम में जुठती उसके उनमात को रोकने में सिर्फ भारी जिम्मेदारी और काम का पहार ही सहाया को रहा था वह नौ बजे ही आफिस आ जाती और वह अंधेरा होने तक बैठी काम करती रहती वह अपनी जिम्मेदारी समझ गई थी करोणों की ब्यापार और विश्व भर्चे पत्र ब्यवार का उतर गाई तो उस पर था दिन के दिन और महीने के बाद महीने बीचते गए नवीन के खत आते थे उनमें सिर्फ काम काज की बातने रहती थी उनमें वह प्यार की एक छाया खोजने को तडबती थी वह सोचती थी कि कभी वे निस्टुट एक प्यार का शब्द भी न लिखेंगे कभी सोचती मैं ही लिखूं पर वह लिखना सकी चार महीने बीट गए और एक दिन ब्यापार की दुनिया में तूफान आया बाजार के भाव उलट पुलट गए बैंक अकस्मात बंध हो गए फर्म के हेट क्लरक ने अमला के पास बदहवासी से आकर कहा पचास लाख रुपया नकत हाथ में न होने से हमारा टाट उलट जाएगा परसों दस बजे हमें पचास लाख रुपय की बैंक की हुंडियों का बोखतान करना होगा हमारा रुपया जिन फर्मों में जमा है यह उनकी सूची है पर उनसे कुछ भी मिलना संभव नहीं क्योंकि बैंक बंध हो रहे हैं सारी परिस्तिती को देखकर अमला का सिर्चक्रा गया पर उसने साहस से काम दिया उसने कहा आखिर एकाय की यह क्या हो गया एक ब्यापारी ने आठ करोन का दिवाला निकाल दिया उसके साथ कई फर्म और दो तीन बैंक भी पिस्म दे हमारी भी वही गत होगी अमला ने कुछ कुरुद्ध होकर कहा बको मत मैं यह जानना चाहती हूँ कि हमें कुल कितना रुपया देना है पचास लाग हुजूर कब तक परसों दस बचे तक अपने पास कुल रकम कितनी है मुश्किल से पंद्रह लाग पावना कितना है लगभग इतना ही है यह फेहरिस्थ है पर इसमें से कुछ मिलने की आश्चा नहीं क्यों बैंक बंध है और ब्यापारी सब इसी स्थिती में है जिसमें हम अमला सोच में पड़ गई क्लरक ने कहा क्या मालिक को खबर कर दी जाए अमला ने भूर संकोच कर कहा इसके लिए समय कहा है इसके एक छण बाद उसने फिर कहा अच्छा तुम अपना रुपया तयार रखना और मोटर लाने की आग्यां दे पौने दस बज रहा था दो दिन तक बिना खाए, पिए, सोए सब पामने दारों पर घूम फिर कर अपने सब गहने पाते बेच कर अमला कुल 40 लाख रुपया इकठा कर सकी उन्हें टेबल पर रखे वह अतिशय उद्योग्न मन से 15 मिनट बाद जो सर्वनाश होने वाला है उसकी प्रतीक्षा कर रही थी और रुपया पाने की कुछ हाशा न थी और फर्म का दिवाला निकलने वाला था अमला विकल भाव से आफिस में टहल रही थी एक-एक मिनट पहाड सा जा रहा था दस मिनट और बीट गए सिर्फ पांच मिनट रह गए पांच मिनट इन पांच मिनटों में उसी के हाथ से उसके पती की मालिक की सब प्रतिष्ठा जाने वाली है उसने सोचा अगर ऐसा हुआ तो वह आत्मगात कर लेगी ओफिस के कर्मचारी सननाटा बांधे चुप बैठे थे एक मोटार आकर द्वार पर लगी और नवीन तूफान की तरह एक हैंड बैग लिए ओफिस की और दोडे कर्मचारियों के मुँ से चीख निकल गई अमला ने समझा वह घड़ी आ गई उसने दराज से पिस्टॉल निकाली और दूसरे ही चण वह नवीन की गोद में मूर्चित थी हैंड बैग की तरफ संकेत करके कैशियर से नवीन ने कहा उसमें पचास लाख रुपय के नोट हैं हुंडियां चुकता कर दो और वह अपने बलिस्ट हाथों में अमला को लिये मोटर की और लपके मोटर बंगले में आई अमला होश में आ गई थी और सौपन की भाती बीती घड़ियों को इसमरण कर रही थी अमला ने भैभीत होकर कहा वे हुंडियां संकट टल गया प्रिये हुंडियों का भुकतान हो गया साथ ही यह तुमारा कमिशन 40 लाग रुपया है मैंने कहा था न कि अच्छी नौकरी है आज मैनेजर हो किसी दिन हिस्सेदार बन जाओगी और अपना पांच गुना मोल चुका सकोगी तुमारा मुल मैं कभी न चुका सकोंगी स्वामी अमला ने नवीन के हर्दे में मोच छिपा लिया अमला को अपना कर नवीन क्रत क्रत्य हो गए वही बंबई से आसाम तक का लंबा ठकाने वाला सफर दोनों कर रहे थे एक बार पिता का आशिरवाद प्राप्ट करने की लालसा अमला न रोक सकी इसी से दोनों जा रहे थे हाँ ठकान के इस्थान पर इस फूर्ती उमंग और जीवन था दोनों ने दोनों को पा लिया था तो ये थी कहानी कहानी आपको कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं और अगर मेरे दोरा सुनाई हुई कहानिया आपको अच्छी लगती है और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें लाइक करें और अपने दोस्तों और परचितों में शेयर भी करें बेल आइकन दवाना बिल्कुल भी न भूलें धन्यवाद